हेलो वेलकम बैक तो माई अडिक चनल गाईज आज किस फीडियो में में लोग डिसक्स करने वाले रिलेशन मैपिंग इन हाइबर नेट विच इसके बिना आप अगर प्रैक्टिकल एप्रोच में डिरेक्ली बढ़ जाते हो रिलेशन मैपिंग के टॉपिक में तो आपको बहुत इंपॉर्टेंट है यहां पर कोई सी भी डाफिनेशन के बारे में डिसक्स नहीं करेंगी यहां पर जो रेगुलर हम लोग रियल लाइफ के देखते हैं उन्हीं एग्जम्पल्स के थ्रू हम लोग चीजों को समझने वाले हैं इस वीडियो में तो गैस सबसे पहले में डिसक्स करते हैं कि one to one relation क्या होता इसका मीनिंग क्या होता बहुत ही सिंपल सा तरीके से समझते हैं गाइस लेट से कि यहां पर एक बॉय है और यहां पर लेट से एक जस्ट मिनट ओके यहां पर माल लेते हैं कि एक गर्ल है ओके इमाजिन कर लेते हैं राइट तो एक ग girlfriend तो इनके बीच में one to one relation होता है मतलब कि एक girlfriend का एक boyfriend है एक boyfriend का एक girlfriend है यहाँ पे कुछ लग सोच रहेंगे अरे यार ऐसा नहीं होता आप तो exceptions हैं एक girlfriend की multiple boyfriends होते हैं आज के समय में तो इसको थोड़ा सा और enhance कर लेते हैं इस तरह समझो मालो यह husband है ठीक है h और यह wife है w तो guys समझो यहाँ पे तो ऐसा नहीं होता न यहाँ पे भी बहुत rare एक परसेंट का exception है कि एक husband के multiple wives हो जो पुराने जमनी में होता था लेकिन अभी इसको include नहीं कर रहे हैं अभी समझो कि क्या होता है guys एक husband की एक wife होती और एक wife का एक husband होता है ठीक है मतलब यहाँ पे totally हम लोग simply देख पा रहे है कि यहाँ पे wife के अगर नजरिये से दोखो guys तो क्या है उसका एक husband है अगर husband के नजरिये से दोखो तो उसकी एक wife है तो यहाँ पे simply हमें दिख रहा है कि यहां पर है क्या है one-to-one relation तो this is a one-to-one relation तो मुझे लगता है कि इतना sufficient है और मैं उम्मिद करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा कि one-to-one relation क्या होता है मतलब एक object या फिर एक entity का किसी दूसरे object के बीच one-to-one relation है जैसे कि आपका mobile और आप आप mobile और आपके बीच में one-to-one relation है एक mobile और एक आप तो here is one-to-one relation आप बात करते हैं कि one-to-one relation क्या होता है मान लो गाइस parents है ठीक है parents है ठीक है parents होता है simply ठीक है parents में consider किया जाता है wife और husband को basically मान लो एक father है ठीक है इमाजिन कर लो ठीक है तो क्या होगा गाइस parents के अगर terms में देखो गाइस तो parents के कितने child हो सकते हैं अब guys दो हो सकते हैं तीन हो सकते हैं अब कुछ लोग कहेंगे यार एक भी तो हो सकता है correct हो सकता है बिलकुल हो सकता है और फिर एक हो सकता है तो यहां पर फिर से again one-to-one relation हो गया नहीं guys ये one-to-one relation नहीं हुआ क्यों नहीं हगा guys क्योंकि यहां पर एक chance है chance कैसे मतलब अच्छा मैं आपसे पूझी कि पैरेंट्स के एक ही child हो सकता है एक ही जाल्ड हो सकता है लाइन simple ही सुनिए guys एक ही child हो सकता नहीं यहां पर chance है एक ही ही चार्ड हो सकता है यहां यहां पर one to many का चांस है कि मतलब many children होने के चांस है multiple children होने के chances है right कई child होने के chances हैं तो इसलिए लेकिन यहां पर I mean husband multiple wife और wife की multiple husband होने के chances नहीं आची दिवाद इसलिए यह totally satisfied करता है one to one relation को लेकिन यह अगर one children भी है उस क्या है नहीं case तो यह है कि हो सकते हैं हो और होते हैं किसी parents के नहीं हो सकते हैं लेकिन किसी parents की तो ओंगे तो यह fix नहीं है कि one ही होगा तो यहां पर क्या हुआ guys one to many relations create हो गया एक parents और उसके multiple children होने की chances तो इस इस आ वन तो मेनी रिलेशन होफ़ली मैं उम्मिद करता हूँ यह भी आपको समझ में आ गया होगा तो अब गाइस हम लोग बात करते हैं कि मेनी टुवन रिलेशन क्या होता गाइस दोको मेनी टुवन रिलेशन जिस्ट अपोजीट सेकेंड वाला डाइग्राम जैसे क क्या होता गाइस लिट से कि मतलब कि यहां पर इन नंबर ऑफ चाइल्स है राइट तो यहां पर जब इन नंबर ऑफ चाइल्स हैं तो गैस यह बताईए अगर एक ही फैमिली की बात कर रहा हूं मैं अलग एक फैमिली की बात नहीं कर रहा हूं तो उनके पैरेंट्स जो होत में A, B, C, तीन चाइल है, A के पारेंट जूसर है, B के पारेंट जूसर है, तो ऐसा नहीं होता है, तो यहाँ पर क्या है, गाइस, many to one relation, ठीक है, so this is a diagram of many to one relation, hopefully मैं उम्मिद करता हूँ, यह भी आपको समझ में आ गया होगा, अब गाइस, last बसता है, many to one, many to many relation, which is very important, अभी इसको समझते हैं, बहुत ही simple तरीके से, इसको भी समझते हैं, माल लो कि यहाँ पर, let's say, children से, ठीक है, तो मतलब कि children से, एक ही family पर यह पूरा diagram मैंने खतम कर दिया, right, तो माल लो, एक ही family में तीन children है, और तीनों children के लिए, क्या माल लो कि, कोई games हैं, let's say, यहाँ पर games है, एक ही football, एक bad ball है, let's say, bad ball है, ठीक है, और यहाँ पर chase है, something, ठीक है, chase है, तो guys समझो, कि क्या हो सकता है, कि यहाँ पर एक चीद देखना guys, just a minute, मैं यहाँ पर ऐसे कर देता हूँ, अब guys समझो, कि माल लो, कि यह एक child है, ठीक है, तो क्या होगा guys, अब एक ही family के भी ना हो, अलग-अलग family के हो, तो भी matter नहीं करता है, लेकिन एक चीद समझो, कि guys, यहाँ पर जो बच्चे हैं, जो children's हैं, उनके जो games है, अब एक बच्चे को football भी पसंद हो सकता है, एक बच्चे को bad ball भी पसंद हो सकता है, correct, मतलब कि हो सकता है कि एक बच्चे को football और एक game जो है, multiple बच्चों को भी पसंद हो सकता है, और इसको भी बाड बॉल भी पसंद उ तब चैंज यहाँ पर देख रहे हो। कि मदलब मेडी चिल्डरुश को मेडी गेम्स पसंद हो सकते हैं। और मेडी जो हैं कई सारे गेम्स जो हैं मेडी बच्चों को पसंद हो सकते हुरे तो यह HELता झाल, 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 झाल